भाइयों नमस्कार। भाइयों इस खेत की वीडियो मैंने पहले बनाई थी। आज इसमें भाइयों खाद डल लिया है और खाद जो है यूरिया डल लिया है और उसमें एक दवाई लगाई गई है। तो मैं इसमें दिखाऊंगा कि उस दवाई का क्या फ़ायदा है। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें भाइयों एक हर्बिसाइड का स्प्रे किया था हमने सिंडिका का, और इसके परिणाम आप देख सकते हैं कितने बढ़िया रिजल्ट आए। कोई भी खरपतवार घास इसमें नहीं रहा है, बिल्कुल ख़त्म। किवाई मकड़ा था और मोत था। और ये देखिए, अगर इसकी नलाई खुदाई करवाते तो बहुत ज़्यादा इसमें कॉस्ट लग जाती, मजदूरी के बहुत रुपए चले जाते, लेकिन इसमें देख लीजिए कितने बढ़िया रिजल्ट आए। एक ही स्प्रे में सारी घास ख़त्म हो गई। तो भाइयों आज इसमें खाद डाला जा रहा है, खाद दिखाऊंगा मैं कि कौन सी दवाई इसमें लगाई जा रही है। जौन सी दवाई भाइयों इसमें लगाई जा रही है उसके बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। ये देखिए, पहले तो इसमें यूरिया लिया गया है। और दूसरी बात भाइयों, ये खेत जो है कोसा तेरह दो सौ पैंतीस का है। इसमें ज़्यादा कीटनाशक या फंगिसाइड लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो नॉर्मल होते हैं वो ही लगाने की ज़रूरत है। और जो किसान भाई ना भी लगाना चाहते हैं ना, तो भी भाइयों बहुत अच्छा गन्ना ये निकल जाता है। तो भाइयों इसमें रोग ज़्यादा नहीं लगते। तो भाइयों इसमें पहले यूरिया लिया गया और फिर दूसरा लिया गया भाइयों उर्जित, जो दानेदार फॉर्म में आता है, ये देखिए। और उर्जित जो है भाइयों ये माइको कंपनी का है। इसमें ये आपको खुद ही दिख रहा होगा, फसल चार्ज तो उपज डबल चार्ज। तो भाइयों इसके क्या फ़ायदे हैं मैं पहले ये बताऊंगा। अगर आप इसे डाल लेंगे, कंपनी का भाइयों ये दावा है और आपको ही पता होगा, अगर भाइयों इसमें हार्मोन्स, जो हार्मोन्स की कमी हो जाती है पौधे में, कुछ किसान भाई ये नहीं पता चलता कि हार्मोन भी डाले जाते हैं। अगर भाइयों हार्मोन्स की कमी हो जाती है तो भाइयों पौधा बिल्कुल स्वस्थ होकर नहीं चलता। अगर हार्मोन सही होंगे पौधे में तो भाइयों उसमें इम्यूनिटी भी बनेगी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और कीटनाशक जो दवाइयाँ आप लगाते हैं ना उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और जो आप एन पी के यूरिया डालते हैं वो भी पौधे को पूरा मिलता है। भाइयों इसमें जो है ये ये देखिए, इसमें सपा शब्दों में लिखा है ऊर्जित ग्रेनुअल के फ़ायदे। भाइयों एजेटोबैक्टर नाइट्रोजन अवशोषण को बढ़ाता है, पौधे हार्मोन आई ए ए जी ए, भाइयों ये बहुत ही महत्वपूर्ण हार्मोन होते हैं पौधे के लिए, जो जिनका ये निर्माण होता है। सल्फर, आयरन और जिंक के अवशोषण में मदद करता है। भाइयों मिट्टी का जो पीएच मान है वो बिल्कुल सही तरीके से रखता है ऊर्जित, बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अगर कंपनी का भाइयों एक चीज़ और, कंपनी का ये दावा है अगर आप इसे एक बार लगाओगे तो आप एक किलो लीजिएगा इसे और आप एक बीघे में इसे लगा दिएगा। और दूसरा, आप दूसरे खेत में, पूरे खेत में कोई सी और दवाई लगाएँ और 10 से 15 दिन बाद उस जो खोड़ में आपने ये लगाया है उर्जित, उस खूड़ को देखना और आपने जो और दवाई लगाई है उस खूड़ को देखना, उसमें और इसमें कितना अंतर आएगा। तो भाइयों, मैं तो यही कहूँगा कि आप थोड़ा सा ट्रायल करके देखें कि आपके खेत में कितना अंतर आएगा। और ज़्यादा महंगी चीज़ नहीं है। और दूसरा, इसके लगाने की मात्रा भाइयों आठ किलोग्राम प्रति एकड़ लगता है ये बेसल डोज में। दूसरी खुराक जो है भाइयों इसकी डबल हो जाती है। दूसरी खुराक भाइयों ये पंद्रह से सोलह किलो लगती है। एक पैकेट जो है भाइयों आठ किलो का आता है और एक बार लगाने के बाद भाइयों ये दोबारा भी लगाना पड़ता है अच्छे रिजल्ट के लिए। ये भाइयों दूसरी बात यह है, जैसे पौधे में नमी नहीं बनती, जिस ज़मीनों में नमी की कमी रहती है, पानी कम होता है, सिंचाई नहीं कर पाते किसान भाइयों, उन खेतों में बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है इसका, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट। और जो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, कुछ मिट्टी भाइयों इतनी ख़राब हो जाती है, उसमें ऑक्सीजन की मात्रा पौधे को उतनी नहीं मिल पाती जितनी मिलनी चाहिए। तो भाइयों ऑक्सीजन की मात्रा पूरी करता है और नाइट्रोजन की भी। इससे क्या फ़ायदा है? इससे भाइयों ये फ़ायदा है, आपको जो एक्स्ट्रा डोज देनी पड़ती है ना, बेसल डोज में एक्स्ट्रा डोज जैसे एन पी के वगैरह, तो भाइयों उसकी मात्रा भी आपको कम लगानी पड़ेगी। और पोटास की मात्रा भी सही करता है ये, और फास्फोरस की। भाइयों फास्फोरस में जो है बहुत ही बढ़िया चीज़ होता है पौधे के लिए। और पौधा और जो फास्फोरस ठीक तरीके से उसका ग्रहण करेगा ना फास्फोरस को, तो भाइयों पौधे के कल नस जो नीचे के नस्से होते हैं भाइयों बहुत बहुत बढ़िया तरीके से चलते हैं। अगर भाइयों पौधे के नस्से जो होते हैं नीचे वाले, अगर वो सही चलेंगे तो पौधा विकास बहुत अच्छा तरीके से करेगा और पौधा तनाव मुक्त होगा। ऊर्जित गेरने के यही फ़ायदे हैं कि पौधा तनाव में नहीं चलता। जिन किसान भाइयों के खेत ऐसे हैं, उन्होंने सब कुछ लगा लिया है और फिर भी उनका गन्ना इतना बढ़िया नहीं चल रहा, तनाव से में है, वो एक बार ऊर्जित लगा कर देखें। और इसलिए ही भाइयों आज किसान भाई अपने खेत में ऊर्जित लगा रहे हैं कि इसका रिजल्ट देखा जाए कैसा है, क्योंकि भाइयों कीटनाशक दवाइयाँ और ये फंगिसाइड जितनी भी हैं काफ़ी लगा कर देख लें, लेकिन किसान उनसे संतुष्ट नहीं है। कितनी बार लगाएं, ज़मीन भी ख़राब हो रही है। इसलिए भाइयों आज ऊर्जित लगाया जा रहा है, जो भाइयों इसमें लिख रहा है माइक्रोबियल कंसोर्सिया आधारित बायो फर्टिलाइज़र है। भाइयों ये बहुत बढ़िया चीज़ है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, इसे ना लें तो किसी भी और कंपनी का ले सकते हैं। और अपनी बेसल डोज में इसका चुनाव ज़रूर करें। और बेसल डोज में ना घेर सके तो भाइयों पहले खाद पर इसे लगाएं और तब बताना इसका कैसा रिजल्ट आएगा। पौधा भाइयों बिल्कुल ही बढ़िया तरीके से चलता है इसे लगाने के बाद। मैंने देखो, सही बात तो यह है, इस बार इस खेत में ये पहली बार लगाया जा रहा है। इस जब ये डाला जा गया है अब, इससे मैं बात को एक वीडियो और बनाऊंगा कि इसके कैसे रिजल्ट हैं। लेकिन जिन किसान भाइयों ने पहले ये डाला था ना, उनकी मैंने वीडियो देखी तो भाइयों गन्ना बहुत ही बढ़िया चला उनका, जिन्होंने ये पिछले साल लगाया था। इस बार तो इस अब ये लगाया जा रहा है, तो मैं आपको ये इसमें वीडियो में बताऊंगा अगली वाली में कि इसका कैसा रिजल्ट आया। इसलिए एक वीडियो तब भी देखना बाद वाली, और उसमें मैं पूरी अपडेट अप टू डेट बात बताऊंगा कि क्या रिजल्ट आया, कीटनाशक लगाया या नहीं लगाया। फिलहाल तो इस खेत में कोई कीटनाशक या फंगिसाइड नहीं लगाया जा रहा है इसी बेस पे, क्योंकि भाइयों इसे डालने के बाद पौधा बिल्कुल तनाव मुक्त हो जाता है, हष्ट पुष्ट होकर चलता है, पत्ता भी चौड़ा होकर चलेगा बिल्कुल, और रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होनी चाहिए ना पौधे में अच्छी, वो उसे भी बिल्कुल बढ़िया तरीके से करके चलता है। ये देखिए छोटू खाद डालता हुआ, और इसके बाद भाइयों इसमें पानी चल जाएगा, खरपतवार बिल्कुल ख़त्म हो गए एक सिंडिका का स्प्रे करने के बाद। ये देखिए, और जब भाइयों खरपतवार नहीं होते खेत में तो भाइयों टोटल जो आप खाद दवाई दे रहे हैं टोटल वो गन्ने को लगेगा, पौधे को, और उसका बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो भाइयों अगर आपने ये उर्जित लगाया हो तो ये ज़रूर बताना कमेंट में कि इसके कैसे रिजल्ट हैं, या कोई भी आपने पीएसबी या केएसबी लगाया हो, माइक्रोबियल कंसोरिया आधारित बायो फर्टिलाइज़र किसी भी कंपनी का, तो भाइयों ज़रूर बताएं आपको कैसे रिजल्ट मिले। भाइयों इफ़को कंपनी के भी आता है ये, आप उसका भी ले सकते हैं, और, और अगर आपको वो ना मिले तो इसका भी ले सकते हैं माइको का उर्जित, और अदर कंपनी का किसी का भी मिले तो आप उसे भी ले सकते हैं। लेकिन इसे लगाने के बाद आपको यही ज़रूर पता चल जाएगा कि इसके फ़ायदे कैसे हैं। एक बार आपने थोड़े से खेत में लगा कर देखें ट्रायल बेस पर, और ये बताइए फिर कि कैसे रिजल्ट आया। अगर किसी ने लगाया हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि उन्हें कैसे रिजल्ट मिले थे। भाइयों वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, नमस्कार।